कि आप आप सब का स्वागत है मैं विकास बचव क्लास 11 का मैं सम करेंगे चैप्टर है आपका सेट्स यानी समूच तो यहां पर कुछ फाइनल लास्ट के कुछ क्वेशन्स बचे हैं आपके लास्ट चक्ससाइज के तो बचो उमीद है यह सब आपको अब काफी लग रहे होंगे यह क्वेशन्स और आप कर पाएंगे तो देखे कॉंसेप्ट वही यूज होना है फॉर्मला आपका वही जानी नहीं होगी आपको सेवन्थ देखिए सेवन्थ में क्या है 65 वैक्तियों के समूं में 40 वैक्ति क्रिकेट और 10 वैक्ति क्रिकेट तथा टैनिस दोनों को पसंद करते हैं तो कितने वैक्ति केवल टैनिस को पसंद करते हैं किन्तु क्रिकेट को नहीं कितने वैक्ति टैन लिखें उसके बाद सॉल्व भी खुद करें क्योंकि जो असली चीज है बच्छो क्वेशन की स्टार्टिंग है वहीं से तो है कि यहां से क्या क्या गीवन है वो लिखते हैं पहले उसके बाद सॉल्व करते हैं तो गीवन एक पर ही आ जाता है तो यह मान लो 50% चीजी आपकी सॉल्व हो गई और सोचो 50% चीजें तो क्वेशन में ही गिवन है आपको क्वेशन में ही दिया हुआ है तो बाकी 50% आपको हल करना है तो वह काफी इसी है इसलिए मैं चाहता हूं कि क्वेशन पढ़के आप इसको रीड करके यहां पे नोट डाउन करो जो जो चीज दी हु तो स्वेशन गिवन तो आपने लिख लिया होगा यहां पर क्या क्या क्यातिया है 65 वैक्तियों के सम्मूं में से 40 वैक्ति क्रिकेट खेलते हैं तो अगर मैं क्रिकेट को सी से रिप्रेसेंट करूं तो कितने हैं चालिस वैक्ति हैं और तस वैक्ति क्रिकेट तथा टैनिस दोनों को पसंद करते हैं तो क्रिकेट और टैनिस दोनों को कितने पसंद करते हैं यानि cricket intersection tennis कितना है 10 है दस लोग पसंद करते हैं अब पैसेट व्यक्तियों का समूं है समूं कितने व्यक्तियों का है 65 व्यक्तियों का है यानि कितना है 65 है आपको बताना क्या देखें यह गिवन है अभी तक यहीं चीज आपको दी हुई है बताना क्या है तो कितने व्यक्तियों टैनिस को पसंद करते हैं किन्तु क्रिकेट को नहीं तो यहां पर ध्यान दीजिए थोड़ा सा बचो अलग तरीके से आपको पूछा गया ह है कितने व्यक्ति केबल टैनिस को पसंद करते हैं लेकिन क्रिकेट को नहीं तो हम उसमय inevitably हटा देंगे यह हमसे पूछा गया है इसका तो हमें पता नहीं है फिर final question क्या पूछा गया है कितने व्यक्ति टैनिस को पसंद करते हैं तो टैनिस को पसंद करने वाले व्यक्तियों की संख्या भी आपको यहां पे find out करनी है बतानी है students यह given है देखे सूतर आपको पता है formula क् उस होर्मले का यूज़ करके ये डाटा यूज़ करके आपको आंसर निकाल देना है कैसे निकालेंगे देखिए यहाँ पे है यही होता है सुत्र अब देखिए इस में से हमें क्या निकालना है टी टैनिस पसंद करने वाले वैक्तियों की संख्या निकालनी है सी यूनियन टी कितना है बच्चो 65 है 65 सी कितना है 40 है एटी तो आपको फांड आउट करना है और सी इंटरसेक्षण टी कितना हो जाएगा बच्चो तो C intersection T यहाँ पे 10 आपको given है अब आपको solve करना है answer आपका देखिए 10 इस पसंद करने वाले व्यक्तियों की शंख्या तो easily आ जाएगी यहाँ से कैसे आएगी 65 है 40 minus 10 यहाँ पे हो गया प्लस अब 40 minus 10 कितना हो जाता है 30 तो 65 is equal to 30 plus and T अब 30 को left hand side लेके आ जाओंगो तो 65 minus 30 is equal to and T T कितना आ जाएगा बचो तैनिस पसंद करने वाले व्यक्तियों की संख्या जाएगी 35 आ जाएगी तो इसको not down करो उसके बाद आपको निकालना है find out करना है T minus T पहले इसको not down कीजिए और बच्चों देखिए क्या आपका अंसर सेम आया था क्या आपका method सेम था और फिर T minus T को find out इसको देखिए अब final part हम करेंगे N T minus T निकालना पड़ेगा हमें तो यह क्या निकाल रहे हैं हम यहां पर निकाल रहे हैं ऐसे व्यक्ति यह से व्यक्ति जो तेनिस को पसंद करते हैं प्रिकेट को नहीं है तो ऐसे व्यक्ति की संख्या क्या होगी बचो एंद T minus T is equal to कैसे होगा बचो यह हमने detail में discuss किया था जब हम concepts कर रहे थे तो वहां पर detail में हमने इसको discuss किया था चलिए कोई बात नी एक बार और हम इसको प्राइग्राम की मदद से समझेंगे तो आपको बहतर समझ में आएगा उमीद करता हूं बचो जहां भी कोई doubt लगे बचो immediately आप पूछ लिजिए कि मैं चाहता हूं आपको एक्दम बढ़िया तरीक से समझ में आ जाया तो देखिए यह यूनिवर्सल सेट है ये थी मान लीजिए ये c मान लीजिए ठीक है तो यह जो दीज का रीजन है ये क्या हो गया ये हो गया t intersection c यह हो गया यहाँ पे देखे यह क्या हो गया यह हो जाता है t-1 कौन सा region तरफ यह region वच्चों यह हो जाता है यह श्तर त्व तर दिख रहा है यह area cm रहा है यह हो जाता है आपका ती माइनस टी और यह जो रीजन है बीच वाला तीक है यह जो बीच वाला रीजन है यह वाला रीजन यह हो जाता है ती अब हमें क्या करना है सिर्फ टी माइनस टी निकालना है ती माइनस टी कैसे निकलेगा देखें सिर्फ यह रीजन निकालना है तो उसके लिए स्टूडेंट्स हमें क्या करना पड़ेगा हमें जो टी है यह टी है टी क्या है यह पूरा देखिए जो सेट है पूरा यहां से यहां तक इसमें टी इंट्रसेक्शन सी भी इंक्लूड है तो वो हमें माइनस करना पड़े गा यह माइनस करना पड़ेगा तो यही यहां से हमारा फॉर्मुला आया था बच्छो यह दुबारा मैं ने आपको इस लिए एक्स्टेंड किया हो सकता है कि आप यह माइंड से निकल गया हो यह चीज पता होनी चीए शुरू में ही आपको नोट डाउन करके अच्छे से इसको रिवाइस कर लेना था तो देखिए यहां से हमारे यह फॉर्मुला आया है इस फॉर्मुला में वैल्यूज रख देंगे अब वैल्यूज क्या रखेंगे टी की वैल्यू पता है टी इंट्रसेक् कि अच्छे को खत्म करते हैं जल्दी से सॉल्व करके ताकि अगला क्वेश्चन हम कर सकें तो यहां पर टी माइनस ती आपको फाइंड आउट करना है टी कितना आया अभी देखिए हमने टी निकाला 35 तो 35 और टी इंट्रसेक्शन सी तैन था यह आगया 25 तो 25 ऐसे वैक्टी है जो टैनिस को पसंद करते हैं लेकिन क्रिकेट को नहीं ठीक है यहां पर आप देख सकत आपका आउनसर आगया है ताकि आप घर पर रिवाइस कर पाएंस को अब बचो अगला क्वेशन हम करेंगे नेक्स्ट वेशन है वेशन नमबर एट जो है उसके सबसे पहले जो चीजें दी है वह आप लिखेंगे गिमन लिखे फिर उसके बाद इसको हल कर लेंगे है ना वेशन एक परी मैं एक्स्प्लेइन कर देता हूं एक बार आपको ताकि इसली आप इसको कर पाएं और कि यहाँ बड़न है एक कमेटी में 50 वेक्ति फ्रेंच और दस वेक्ति स्पैनी और फ्रेंच दोनों और आ गया है मतलब क्या आएगा इंट्रेक्शन आयंगी चीजे आपको ढ़िखनें सकते हैं कितने वती इन दोनॐ Rob में से कम से कम एक भाशा बोल पाएंगे यह आपको बताना है बचों तो आठमा खुद सॉल्व करके देखे और बचों आंसर बताएंगे क्या आंसर आएगा जल्दी से हल कीजिए स्टूडिन्स तो स्टूरेंट्स किस का आंसर आ गया है आंसर अभी तक आ जाना चाहिए क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन्स हम कर चुके हैं इस टाइब के यहां पर देखिए जैसे फ्रेंच है तो हम एप से उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं यहां पर फ्रेंच बोलने वाले कितने हैं प को आपको क्या बूलना कि बताना कि इन दोनों ही भाशाईं इसे कंएक भाशा बोल सकते हैं मतलग यहां तो Emir यही अजाता है वहां पर क्या चीज आएगा ड़ेंट्स क्षों नहीं वहाँ पर यूनियन आएगा क्या आएगा यूनियन आएगा यह आपको find out करना बहुत ही easy है बचो find out करना तो कैसे find out करेंगे यहाँ पर formula हम लगा देंगे spanish union french is equal to french spanish अब क्या करना है students union आपको निकालना है french कितने है 50 plus spanish बोलने वाले 20 है minus spanish intersection french कितने है सॉल्ट कीजली करेंगे easily हमारा आंसर आ जाएगा 50 plus 20 70 माइनस 10 यह आगया 60 तो 60 लोग ऐसे थे जो कम से कम भी एक भाग्या बोल सकते थे नो डाउन कर लीजी यह आपका आंसर हो गाए चले students यह exercise तो आपकी complete हो गई है कुछ mixed question करते हैं examples करते हैं हम ताकि और अच्छे तरीके से exercise को इस chapter को आप समझ पाएं अब देखे यहां पर आपका यह chapter complete होता है बचो तो किसी को कोई अगर doubt होता है problem है तो आप immediately पूछ लिए यहां पे हम लगभग लगभग सारी चीज़ कवर कर चुके हैं ठालबरर्वा लिए अबचयर्टी से यहां पर आपको क्या गिवन है वह देखेंगे यहां पर 55 विद्व्यारतियों की कक्षा में चोबिस क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं‌ पषेहर लेंघी क्रिकुन है सिंपल सा और नहीं कर चुको सब्सक्राइब केया जल्दी से हल करेंगे और आंसर बतांगे चले स्टुरेंट्स साथ में इस question को solve करते हैं यहां पर क्या क्या क्यों है 24 क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं तो हम जो Cricket केलना पसंद करते है उसको स्टी से रपर्रेजंट कर देते हैं 24 विद्यार्थी Dr. Kin ecosystem के और ये बोला गया है कि प्रतेक विद्यारथी कम से कम एक खेल अवश्य खेलना पसंद करता है that means C Union F क्रिकेट या फुटबॉल कोई एक तो गेम खेलता ही है हर एक बच्चा 35 में से तो मतलब 35 के 35 बच्चे कुछ ना कुछ गेम खेलते हैं तो C Union F क्या हो गया 35 हो गया अब आपको क्या पूछा गया है कितने विद्यार्थिक क्रिकेट और फुटबॉल दोनों खेलना पसंद करते हैं that means C intersection F आपको find out करना है students easily आप कर सकते हैं कैसे करेंगे तो C Union F is equal to N T plus N F minus N C intersection F तो C intersection F तो आपको निकालना है C Union F 33 है C कितना है 24 रिकेट खेलने वाले 24 है फुटबॉल खेलने वाले 16 है और दोनों खेलने वाले आपको find out करने है तो किजिए फर्दर क्या आएगा 24 प्लस 16 कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा माइनस C intersection F अब देखें C intersection F को left hand side ले आएंगे तो sign हो जाएगा plus का is equal to 40 minus 35 और 35 को हम right hand side लेके चले जाएंगे यह कितना आजाएगा answer आजाएगा पांच मतलब पांच ऐसे विद्यारती है जो दोनों ही खेल खेलना पसंद करते हैं सुटेंट्स तो इसको कर लिजिए तो स्ट्रेंट्स एक बारे देखिए यह चैप्त्र आपका complete हो चुका है बिल्कुल हम revise करते हैं क्या क्या हमने यहां पर किया था ठीक है सारे topics हम revise करते हैं काफी सारे हमने यहां पर किया था समुच्छ निर्मान रूप समुच्छ निर्मान रूप या फिर आप क्या बोल सकते हैं रोस्टर फॉम भी किया था हमने और रोस्टर रूप यह किया था उसके बाद बचों हमने किया था रिक्त समुच्छ रिक्त समुच्छ क्या बोलते हैं इसको एम्टी सेट बोलते हैं और क्या किया था बच्छों हमने और किया था परिमित और अपरिमित समुच्छ क्या किया था परिमित और अपरिमित अपरिमित समुचे यानि इसको हम बोल सकते हैं समुचे किया था और क्या किया था बच्यों समान समुचे किया था हमने और क्या किया था बचो समान समूच्चे के बाद हमने किया था पावर सेट किया था घात समूच्चे और हमने क्या किया था पावर सेट फिर हमने विन आरेक किया था है ना वेनट डािग्राम जिसको हम बोलते हैं वो किया था फिर हमने union and intersection यह किये थे यह तो अभी तक हम use कर रहे थे union और intersection set के और हमने बचो tactical questions भी किये थे जो हमने last में हमने की तो काफि सारे concepts आ गये थे इसमें ये सभी आपको revise करने हैं बचो पूरा chapter आपको complete यहां पर हो गया है कोई किसी का doubt हो next session में भी आप अपना doubt clear कर सकते हैं तो बच्चों इसी के साथ आज का session हम यहां पर end करते हैं thank you and have a nice day